नमस्कार, heritage Darpan गाथा राजस्थान री में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं पूजा सिंह। दर्शकों, आज हम बात करते हैं जयपुर पे हुए मराठाओं के हमले की। chandpol darwaza पर पहुंची मराठा सेना को शेखावत वीरों ने पांच कोस दूर बगरू तक भगा दिया था। ये खास एपिसोड लेकर आए हमारे साथ है जितेंद्र सिंह जी शेखावत, वरिष्ठ पत्रकार हैं, इतिहासकार हैं। सर, ये बताइए हमारे दर्शकों को।
मराठों ने जयपुर को ही नहीं, पूरे राजस्थान के जितने भी रजवाड़े थे उनको सबको परेशान किया। गांव-गांव में उन्होंने लूट मचाई। ऐसा ही हुआ कि संवत 1805 के सावन की पंचमी यानी July 1748 को Maratha Malhar Rao Holkar ने अपने सेनापति Gangadhar Tatya को 8000 सैनिकों के साथ जयपुर पर हमला करने के लिए भेजा और यह कहा कि ईश्वर सिंह को किसी भी तरीके से परास्त किया जाए। इस सम्मिलित सेना में मराठों के साथ Bundi, Kota, Mewar, Marwar के सैनिक भी थे। सेना के जयपुर पहुंचने पर chandpol darwaza को बंद कर दिया गया। मराठा सेना ने दरवाजा तोड़ने के लिए हाथियों को लगाया, लेकिन वे भी करीब दो घंटे की मशक्कत के बाद उस दरवाजे को तोड़ नहीं सके, दरवाजे का बाल बांका नहीं कर सके। वंश भास्कर में कवि सूर्यमल मिश्रण लिखते हैं कि सेनापति गंगाधर ने जयपुर के महाराजा को ललकारा और कहा, कायरो आओ और मुझसे मुकाबला करो। गुस्से में आए मराठों ने चांदपोल बाहर की बस्तियों की झोपड़ियों में आग लगा दी थी।
जो जयपुर की सेना है सर, उसके सामने ये टिक क्यों नहीं पाए?
हाँ, महाराजा ईश्वर सिंह ये पूरा मराठों का खेल सिटी पैलेस की छत पर चढ़ करके देख रहे थे। वो नीचे आए और उन्होंने सीकर के राव राजा शिव सिंह शेखावत को बुलाया और कहा कि कछावा सेना को तैयार करो और मराठों का मुकाबला करने के लिए जाओ। इस सेना में नवलगढ़, खेतड़ी, मंडावा, दांता, खाचरियावास, मैरोली, मुकनगढ़, शाहपुरा, सीकर आदि शेखावाटी के जितने भी ठिकाने थे वो खास तौर से इकट्ठे हुए। राजावत, नरूका, नाथावत, खंगारोत, ये सब सारे वीर एकत्रित हुए। युद्ध की रणभेरी बजी, नगारा बजा, सेना इकट्ठी हो गई। चांदपोल दरवाजे को खोला गया और जयपुर की सेना ने जय श्री राम और जय श्री हनुमान जी का घोष करते हुए बिजली की तरह से मराठों पर टूट पड़े। चांदपोल के बाहर दोनों सेनाओं में दो घंटे तक लगातार भीषण घमासान हुआ। दोनों तरफ के सैकड़ों सैनिक मारे गए। सीकर के शेखावत राव राजा शिव सिंह के आक्रमण को Gangadhar Tatya झेल नहीं सका और रणभूमि से भाग छूटा। जयपुर की सेना ने भागती हुई मराठा सेना को पांच कोस दूर बगरू तक ले जा करके और छोड़ा, पीछा किया। युद्ध में अद्भुत पराक्रम दिखाने वाले सीकर के राव राजा शिव सिंह शेखावत विजय का नगारा बजाते हुए साथ में जयपुर का पचरंगा झंडा लेकर के और सीधे नगर में प्रवेश किया तो सारे जयपुर की जनता ने उनका हार्दिक अभिनंदन किया। शिव सिंह ने राजमहल में प्रवेश किया और जीत का समाचार महाराजा ईश्वर सिंह को सुनाया। उसने महाराजा से कहा, मैंने मराठा सेना को पांच कोस दूर बगरू तक भगा दिया है। मराठों की बहुत बड़ी सेना इस समय लदाना के पास में एक इकट्ठी है। इसके लिए हमें और मजबूती के साथ में मुकाबला करना पड़ेगा। तब ईश्वर सिंह ने उसी समय भरतपुर के जाट महाराजा सूरजमल जी को पत्र लिख, लिखा और ये कहा कि सूरजमल जी को तुरंत बुलाया जाए ताकि जो बगरू में सेना इकट्ठी हुई है उससे मुकाबला किया जाए। ये था जयपुर के शेखावतों की सेना का कमाल।
बेहद रोचक जानकारी दी जितेंद्र सिंह जी आपने। तो दर्शकों, जुड़े रहिए heritage Darpan के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।